नमस्कार, आप देख रहे हैं Anb News और मैं हूं आपके साथ पवन पांडे। स्वागत है आपका हमारे इस खास कार्यक्रम में। चलिए आगे बढ़ते हैं। कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष और वर्तमान सांसद राहुल गांधी ने विपक्षी दलों के सांसदों को नाश्ते पर बुलाया है। ये बैठक ऐसे वक्त पर हो रही है जब पेगासस और कुछ अन्य मुद्दों को लेकर पिछले कई दिनों से संसद के दोनों सदनों में गतिरोध बना हुआ है। उन्नीस जुलाई से मानसून सत्र शुरू हुआ था, लेकिन अब तक दोनों सदनों की कार्यवाही बाधित रही है। संसद के मानसून सत्र की रणनीति पर चर्चा के लिए आज मंगलवार को दिल्ली में राहुल गांधी विपक्षी दलों के नेताओं के संग मंथन करेंगे। सूत्रों के मुताबिक राहुल गांधी ने कॉन्स्टिट्यूशन क्लब में आज विपक्षी नेताओं को नाश्ते पर आमंत्रित किया है। मिली जानकारी के मुताबिक बैठक में डी एम के, शिवसेना, आर जे डी और लेफ्ट के साथ साथ तृणमूल कांग्रेस समेत कई अन्य विपक्षी दलों के नेताओं को आमंत्रित किया गया है। विपक्षी दलों का कहना है कि पहले पेगासस जासूसी मुद्दे पर चर्चा कराने के लिए सरकार तैयार हो, उसके बाद ही संसद में गतिरोध खत्म होगा। जबकि संसदीय कार्य मंत्री प्रहलाद जोशी ने विपक्ष की मांग को खारिज करते हुए शुक्रवार को लोकसभा में कहा कि यह कोई मुद्दा ही नहीं है। वहीं सूत्रों ने यह भी बताया कि विपक्षी सांसद संसद तक विरोध मार्च निकालेंगे और उसके लिए विपक्षी दलों के सभी सांसदों को निमंत्रण भेजा जा रहा है। गौरतलब है कि उन्नीस जुलाई को जब से संसद का मानसून सत्र शुरू हुआ है, तब से ही विपक्ष लगातार पेगासस और किसानों के मुद्दों पर लोकसभा और राज्यसभा में निरंतर विरोध कर रहा है। हालांकि इस विरोध के बीच कुछ विधेयकों को पारित जरूर कर दिया गया, लेकिन इसके अलावा सदन में कोई भी अन्य महत्वपूर्ण कार्य नहीं हो पाया। बता दें कि संसद का मानसून सत्र तेरह अगस्त को समाप्त होगा। ऐसे में सवाल उठता है कि सरकार को घेरने को लेकर विपक्ष क्या रणनीति बनाएगा। वहीं संसद चलने में जनता के टैक्स की भारी भरकम धनराशि खर्च होती है। ऐसे में कार्यवाही न चल पाने से हुए नुकसान का जिम्मा आखिर कौन लेगा। वहीं सवाल यह भी कि आखिर सरकार पेगासस जासूसी को गंभीर मुद्दा क्यों नहीं मान रही, और सवाल यह भी कि क्या हंगामे के भेंट ही चढ़ जाएगा ये पूरा मानसून सत्र। आज की डिबेट ऐसे ही धारदार सवालों के साथ। तो अब वापस आते हैं डिबेट के मुद्दे पर और इस खास विषय पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ BJP प्रवक्ता राहुल आनंद और कांग्रेस प्रवक्ता कुंवर सिंह हमारे साथ जुड़ गए हैं। बहुत स्वागत है राहुल और कुंवर जी आप दोनों का Anb News पर। तो सबसे पहले आपसे शुरुआत करते हैं कुंवर सिंह जी, नाश्ते के द्वारा अब सरकार को घेरने की या दबाव बनाने की कवायद राहुल गांधी ने शुरू कर दी है। आज एक बड़ी बैठक हो रही है, क्या रणनीति बनेगी और किन किन दलों को आपने बुलाया है?
देखिए, भारत के मुख्य विपक्षी दल होने के नाते हमारी जिम्मेदारी है कि देश में जब अराजकता का माहौल और सरकार तो उसके लिए
अराजकता का माहौल हो और देश की सरकार तानाशाह हो जाए तो उसके लिए हम विपक्षी दल एक होकर लड़ाई लड़े। आज BJP लोकसभा और राज्यसभा में किसान, महंगाई और जासूसी के मुद्दे पर बहस नहीं कराना चाहती, इधर उधर ध्यान भटकाना चाहती है। मैं पूछना चाहता हूं BJP से कि यदि देश के लोग महंगाई की मार से कराह रहे हैं, देश का किसान रोड पर बैठा हुआ है और देश के लोगों की निजता भंग हो रही है, तो इस पे चर्चा करना और जांच कराने में क्या हर्ज है?
जी।
यदि आप कहते हैं मैं सत्यवादी हूं तो जांच कराइए, जे पी सी बैठाइए और जो जांच एजेंसियां हैं उनको जांच करने का अधिकार दे देना चाहिए। लेकिन जब सरकार नहीं चाहती और ध्यान भटकाना चाहती है तथा विपक्षी दलों की आवाज को दबाना चाहती है, लोकतंत्र के मंदिर में विपक्ष की हत्या हो रही हो, तो लोग विपक्ष एकजुट होने के लिए चाय पर चर्चा कर रहा है, तो इससे बढ़िया बात और कुछ नहीं हो सकती।
चलिए, तो कुंवर सिंह, राहुल आनंद जी साफ तौर पर वो बता रहे हैं कि उनकी तरफ से साफ तौर पर कहा जा रहा है कि उनके लिए ये बड़ा मुद्दा रहेगा।
जी
कैसे काट करेंगे? आपकी भी एक मीटिंग हो रही है।
देखिए देखिए सबसे अहम बात यह है कि एक बहुत पुरानी कहावत है कि कागज अपनी किस्मत से उड़ता है लेकिन पतंग अपनी काबिलियत से, इसलिए काबिलियत को मौका मिलता आया है।
हम्म हम्म
और मैं आपको एक चीज की विश्वास दिला देता हूं कि ठीक इसी प्रकार BJP और कांग्रेस की है।
हम्म
कांग्रेस हर वक्त अपनी किस्मत आजमाती है और भारतीय जनता पार्टी अपने कार्यों को लेकर जनता के बीच में रहती है। आपने एक बहुत बड़ी बात कही कि जो देश का जो टैक्स, आम आदमी का जो टैक्स है, जो संसद चलता है, इसकी गरिमा को विपक्ष ने तार तार कर दिया है। और खास करके जो ये बातें करते हैं कि विपक्ष की हत्या हो रही है, तो मैं आपको विश्वास दिला देता हूं, ये जनता के पैसे की अनादर कर रहे हैं, जबकि जनता के सेवक होने के नाते जो विपक्ष हमारा है उनको जनता के हित में कार्य करना चाहिए।
हम्म
जो मुद्दा है उसको उठाइए। जो पेगासस है, पेगासस की तो कोई बात ही नहीं है, इसको तो खुद वहां की सरकार ने भी खारिज कर दिया और यहाँ तक कि यहाँ तक कि वहां की सुप्रीम कोर्ट ने भी एक जांच के आदेश भी दिए हैं।
हम्म
तो हमें इंतजार करना चाहिए कि सच्चाई क्या है जनता के बीच में लाने के लिए। और सबसे अहम बात है, जो मोदी सरकार को घेरने के लिए जो ये चक्रव्यूह तैयार कर रहे हैं, तो सबसे पहले तो ये इसमें सहमत कर लें कि इनका प्रधानमंत्री कौन होगा, राहुल गांधी बनेंगे, ममता बनर्जी बनेगी या अन्य लोग बनेंगे।
हम्म
किसी की भी सहमति राहुल गांधी के नाम पे नहीं होगी। पहले भी विपक्ष ने ऐसा रवैया अपनाया था, एक एक धागे में पिरोने का जो कार्य कर रहे हैं, इससे कुछ नहीं होने वाला है। जनता सारा चीज देख रही है और समय के साथ जनता इलेक्ट्रॉनिक्स बटन दबाकर इसका जवाब भी देते आई है।
हम्म
मैं सम्मान करता हूं और मैं एक चीज के लिए विश्वास भी दिलाता हूं कि सदन की गरिमा, सदन की जो आत्मा बसती है वो विपक्ष में ही बसती है, लेकिन विपक्ष की रवैया कैसा है इस पे भी विचार होनी चाहिए। क्या उनकी ये मानसिकता है कि देश की संसद को नहीं चलने देंगे, जब चलेगी अपनी बातों को कराएंगे?
हम्म ठीक है राहुल जी, यहाँ पर वक्त हो रहा है एक छोटे से ब्रेक का, और ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो आगे इस चर्चा को आगे बढ़ाएंगे।
अगर जनता ने हमें चुनकर वहां बैठाया
बने रहिए Anb News के साथ। तो आइए आपको सीधे ले चलते हैं लाइव तस्वीरों पर, जहां पर राहुल गांधी जो है वो विपक्ष के नेताओं के साथ बैठे हुए मंथन कर रहे हैं। Anb News पर सीधे तस्वीरें आप देख पा रहे हैं, जहां पर राहुल गांधी ने नाश्ते पर जो बैठक बुलाई है विपक्षी दलों की, वो सीधी तस्वीरें आपकी स्क्रीन पर। पेगासस जासूसी मुद्दे पर सरकार को घेरने की रणनीति यहां पर बन सकती है। सूत्रों के मुताबिक जो कुछ जानकारी सामने आ रही है, तस्वीरों आप देख सकते हैं राहुल गांधी कांग्रेस के वरिष्ठ नेता मल्लिकार्जुन खड़गे के साथ गुफ्तगू करते हुए नजर आ रहे हैं। और यहां पर आज ये जो बैठक हो रही है इसमें बड़ी रणनीति सामने आएगी। विपक्षी दलों के नेताओं के साथ राहुल गांधी, इसमें शिवसेना को भी न्योता दिया गया है, डी एम के, ममता बनर्जी की पार्टी, तृणमूल कांग्रेस, उनके सांसदों को भी बुलाया गया है। तो जितने भी विपक्षी सांसद हैं आप देख सकते हैं, पास में उनके संजय राउत शिवसेना सांसद वो भी बैठे हुए हैं, आर जे डी के सांसद मनोज झा। तो ये बैठक अपने आप में काफी अहम। एक तरफ जहां देखा जाए दोनों सदनों की कार्यवाही एक तरफ बाधित चल रही है। चलिए तो वापस लौटते हैं चर्चा पर। हमारे साथ BJP की तरफ से राहुल आनंद और कांग्रेस प्रवक्ता कुंवर सिंह लगातार जुड़े हुए हैं। राहुल जी, ब्रेक से पहले आपने एक बात कही थी, एक शायरी कही थी कि कागज अपनी किस्मत से उड़ता है और पतंग काबिलियत से। अब इसमें तो एक सवाल मेरा ये बनता है आपसे कि जो आप कांग्रेस मुक्त भारत करते करते BJP युक्त कांग्रेस कर रहे हैं, कांग्रेस के नेताओं को चुन चुन कर आप ला रहे हैं, तो ये कौन से वाले थे? किस्मत वाले थे, ये काबिलियत वाले थे?
और जिनको आज राहुल गांधी जी जो बैठकर जो सबकी बातों को सुन रहे हैं और इसको इन्होंने दिखाया भी है, जो जी ट्वेंटी थ्री जो सम्मेलन हुआ था श्रीनगर में, उसमें भी कुछ काबिलियत वाले लोग थे जो राहुल गांधी जी को आगाह कर रहे थे, लेकिन वो फिर भी उनकी बातों को नजरअंदाज करते आए हैं।
हम्म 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 हम्म
और मैं मानता हूँ कहीं भी जो शीर्ष नेतृत्व होता है उसे अगर परिवारवाद की विचारधारा को अगर छांट दी जाए तो देश के लिए अगर काम करने का मौका मिलता है तो उन्हें करना चाहिए।
हम्म हम्म
एक जो काबिलियत है वो BJP के साथ है, हमने हर वक्त काबिलियत को मौका दिया है और उसका हम सम्मान करते आए हैं। और दूसरी बात यह है कि आज जो आ, मैंने आपसे एक और अहम बात कही थी कि इनके विपक्ष का चेहरा कौन होगा, इस पे अभी भी असमंजस्य है।
जी हम्म हम्म ठीक है, वो वो जवाब ले लेंगे उनसे, वो जवाब मैं कुंवर सिंह जी से ले लूंगा, लेकिन आप जो है वो सवाल को टॉस करते हुए दिखाई दे रहे हैं।
राहुल गांधी के नाम पे कितने लोग तैयार होंगे?
आप साफ तौर पर यह बताएं कि जो आपने सबसे पहले बहुत अच्छी शायरी थी आपकी, लेकिन जिस तरीके से आप कांग्रेस के नेताओं को अपने दलों में शामिल कर रहे हैं, इससे पहले ज्योतिरादित्य सिंधिया, उसके बाद जितिन प्रसाद और एक के बाद एक बड़े नेता आप शामिल करते जा रहे हैं, तो आप एक तरफ तो आरोप लगाते हैं, आप ये भी नहीं कह सकते आप जिन लोगों पर आरोप लगा रहे हैं कल को हो सकता है वो आपकी पार्टी में हो। दूसरी बात आपने कही कि जो जनता की गाढ़ी कमाई का पैसा, एक मिनट संसद चलने में करीब ढाई लाख रुपए जनता की टैक्स की कमाई खर्च होती है। ऐसे में आपकी तरफ से भी तो आ, कुछ न कुछ पहल होनी चाहिए। आपने शायद प्रधानमंत्री मोदी का वो बयान भुला दिया हो जिसमें उन्होंने कहा था कि सरकार बनती बहुमत से है लेकिन चलती सर्वमत से है। तो सर्वमत हासिल करने के लिए आखिर क्यों प्रधानमंत्री मोदी या आपकी तरफ से जो संसदीय मंत्री हैं उनको पहल नहीं करनी चाहिए क्या? आपको नहीं लगता?
देखिए, मैं आपके प्रश्न का उत्तर दे देता हूँ।
हम्म
सबसे अहम बात यह है कि लोकतंत्र में अपनी पार्टी का चुनाव करना जायज है और आप अपनी स्वेच्छा से एक पार्टी से अन्य दल में जा सकते हैं, ये आपके ऊपर निर्भर करता है।
हम्म हम्म
लेकिन जब कोई आदमी पुरानी पार्टी जिसको उसने सेवा है उसको छोड़ कर आता है तो कहीं ना कहीं उनकी बातों को नजरअंदाज किया जाता है। मैं एक बात कर लेता हूँ, ज्योतिरादित्य सिंधिया का ही बात कर लेता हूँ। उनको कई दफा हमने देखा है मीडिया के सामने कि वो राहुल गांधी जी के कान में जो चीज बोलते थे वही वो कहते भी थे, ये जग जाहिर है।
हम्म
तो उनकी जो काबिलियत थी उसको अगर नजरअंदाज किया गया तो उसको BJP ने परखा, वो मेरे पास आए, हमारी पार्टी के हिस्सा बने और हमारे परिवार के सदस्य बने।
हम्म
और जहां तक संसद की बात है, आपकी बात से मैं सौ प्रतिशत सहमत हूं कि सरकार बनती तो बहुमत से है लेकिन चलती सर्वदलीय है, बिल्कुल सही बात है।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन क्या इस बातों की, ये बातों की गरिमा जो माननीय प्रधानमंत्री जी ने कही थी विपक्ष को नहीं निभानी चाहिए, क्या विपक्ष को जनता का ख्याल नहीं करना चाहिए?
हम्म हम्म ठीक है ठीक है राहुल जी, बाकी आपका उत्तर ब्रेक के बाद पूरा करते हैं।
पहल की जहां तक बात है, जो आज हमारे यहाँ बैठक हो रही है उस बैठक में ये सब
छोटे से ब्रेक के लिए रुक रहे हैं, बने रहिए Anb News के साथ। तो ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। राहुल गांधी आज नाश्ते पर विपक्षी सांसदों को बुलाकर BJP सरकार को घेरने की कवायद शुरू कर चुके हैं और इसी मुद्दे पर आज हम बात कर रहे हैं। हमारे साथ दो खास मेहमान कांग्रेस पार्टी और BJP की तरफ से हैं। राहुल जी, आपने पहले तो सवाल पूरा सवाल का जवाब पूरा करिए, उसके बाद मैं कुंवर सिंह की जी ओर जाता हूँ।
देखिए, आपने जो एक बात कही थी सर्वदलीय चलनी चाहिए, मैं इसका सम्मान करता हूँ, बिल्कुल चलनी चाहिए, क्योंकि विपक्ष सदन में विपक्ष में ही आत्मा बसती है और मैं शुरू से इस चीज को सराहता आया हूँ और आगे भी कहूंगा।
हम्म
लेकिन जो आज हमारे यहाँ पे जो बैठक हो रही है BJP के अंदर, वो इसी बातों को हो रही है कि किस तरह से सदन चलाना है, लेकिन कहीं भी फ्लेक्सिबिलिटी होनी चाहिए, फ्लेक्सिबिलिटी होनी चाहिए, सरकार की भी बातों को मानना चाहिए, विपक्ष की भी बातों को सरकार मानती है, तो बीच का रास्ता निकलना चाहिए।
हम्म हम्म
और पेगास के मुद्दों को अगर छोड़ दी जाए, जबकि वो कोई मुद्दा नहीं है, बहुत घना मुद्दा नहीं है, इसके ऊपर भी जांच कमेटी बनाई जा चुकी है, तो रिपोर्ट आने का इंतजार करना चाहिए और इन्हें संसद चलाने का मौका देना चाहिए।
हम्म हम्म
जो ढाई लाख रुपए जो खर्च होती है मिनट के हिसाब से, उसका सम्मान करना चाहिए, क्योंकि आपको तो सारा चीज मिलता है लेकिन मरता आम आदमी ही है।
हम्म हम्म
इसलिए मैं आपसे निवेदन करता हूं आपके चैनल के माध्यम से कि विपक्ष को सकारात्मक भूमिका निभानी चाहिए, विपक्ष को सरकार को घेरने की हर वो पहलू बनानी चाहिए जो वो चाहिए, क्योंकि माननीय प्रधानमंत्री जी ने इस बात को कहा है कि आप तीखी सवाल कीजिए, आप कोरोना पे चर्चा कीजिए, आप अन्य मुद्दों पे चर्चा कीजिए, लेकिन जो मुद्दा नहीं है उस पर चर्चा आप फिलहाल मत कीजिए।
हम्म ठीक है, हम्म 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 ठीक है,
तो सरकार के तरफ से इनकी इनके तरफ सरकार के तरफ से इनका जवाब अपेक्षित है।
हम्म
ये दो कदम आगे तो बढ़े।
चलिए ठीक है। कुंवर सिंह जी, उनका साफ तौर पर कहना है कि पेगासस कोई मुद्दा ही नहीं है और आप बाकी मुद्दों पर बात करिए।
देखिए, अभी हमारे साथी राहुल जी ने कहा, पवन भाई, कि जनता के पैसे हम बर्बाद कर रहे हैं।
हम्म
हम इनसे पूछना चाहते हैं कि आपने विदेशी कंपनी को जांच दी और उसमें हमारे हिसाब से लगभग एक हजार करोड़ रुपया आपने कॉन्ट्रैक्ट में दिया, क्या वो पैसा माननीय नरेंद्र मोदी जी या Amit Shah या BJP का था?
हम्म हम्म
नहीं, वो भारत देश के गरीब का पैसा था जिसको इन्होंने जासूसी के नाम पर खरीदा।
हम्म
तो आज उसकी जांच नहीं बनती है।
हम्म ठीक है। इस कुंवर सिंह जी माफी चाहते हैं, इस बीच राहुल गांधी क्या कुछ बोल रहे हैं, आइए आपको सुनाते हैं।
Where we disagree with each other, but I think it is important that now we start to come up with the principles of the foundation of this unity. Uh, finally, Kharge ji mentioned something which is, uh, I don't know if many of you would like to do it or not, and it's completely up to you. Uh, I thought that as far as the fuel crisis, the people of India are struggling. Uh, they are struggling with the amount of money they have to pay for their cars. So I thought symbolically, if we go from here to Parliament on cycles, it would have an interesting impact. It would, it would have a media impact as well, and people would see that uh, the opposition feels the pain of the fuel prices. That's the, anybody who, of course, many people won't be able to do it. They'll be uh, uncomfortable, but only people who are comfortable riding a cycle, we've arranged the cycles over here. So thank you very much again.
राहुल गांधी बैठक की शुरुआत में एक अपना ओपनिंग स्टेटमेंट देते हुए और इसके बाद यहाँ पर रणनीति और मंथन शुरू हो जाएगा। फिलहाल वापस लौटते हैं डिबेट पर। कुंवर सिंह जी, आप अपना जवाब पूरा करिए।
तो मैंने ये कहा कि जा, जांच पर आपने गरीब का पैसा बर्बाद किया। दूसरी बात, साथी ने कहा कि ये जा, जांच का मुद्दा ही नहीं है जासूसी।
हम्म हम्म
तो मैं इनसे पूछना चाहता हूं, महंगाई कोई मुद्दा नहीं है?
हम्म
Kisan Andolan पर है उसका कोई मुद्दा नहीं है? साथी ने कहा काबिलियत पर, तो मैं काबिलियत पर इनको याद दिलाता हूं कि उत्तराखंड के तीन मुख्यमंत्री काबिलियत पर ही बदल दिए।
हम्म
कर्नाटक का एक मुख्यमंत्री येदियुरप्पा साहब को आपने काबिलियत पर ही बदल दिया।
हम्म
और इतनी ही काबिलियत पर दम है तो आज आपकी ही सरकार मिजोरम और असम में है, वहां के दो मुख्यमंत्री आपस में लड़ रहे हैं और पुलिस वालों की वहां पर हत्या कर दी जा रही है गोली चलाकर।
हम्म हम्म
तो ये भी काबिलियत ही है।
हम्म
और आप में इतनी काबिलियत थी तो बिना ये कह रहे हैं कि ज्योतिरादित्य सिंधिया का, तो बाबुल सुप्रियो क्या है जो कह रहे हैं कि हम राजनीति से संन्यास लेना चाहते हैं।
हम्म हम्म हम्म
और जासूसी यदि मुद्दा नहीं है तो नीतीश कुमार जी ने, इनके सहयोगियों ने, आप अपने सहयोगी को तो बता नहीं पा रहे।
हम्म हम्म मैं वहीं लौटना चाहता था
कृषि के मुद्दे पर हरसिमरत कौर बादल ने इस्तीफा दिया, जासूसी के मुद्दे पर नीतीश कुमार जी ने कहा
जी। कुंवर सिंह जी, मैं इसी बात पर वापस लौटना चाहता था BJP प्रवक्ता के साथ कि जब ये बात कर रहे हैं कि इनके लिए कोई मुद्दा नहीं है, लेकिन इनके सहयोग से ही जो मुख्यमंत्री बने हुए हैं नीतीश कुमार जी, जिनका जिक्र आपने किया, वो तो साफ तौर पर कह रहे हैं कि जांच होनी चाहिए, आप में तो एकता ही नहीं है।
नहीं।
देखिए मैं
एकता जांच, देखिए सरकार का काम है कि संसद को सुचारू रूप से चलाने का कार्य करिए।
हम्म हम्म
आप विपक्ष की आवाज दबाना चाहते हैं, आप कहते हैं कोई मुद्दा ही नहीं है।
हम्म
छह सौ किसान वहां पर शहादत दे चुके हैं, आपने कहा एम एस पी का मुद्दा है, आपने एक विधेयक कल पास कर दिया बीमा बेचने का, तो देश बेचने का काम आप पूंजीपतियों को बखूबी कर रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म
आपने देश की जनता की भलाई, आज महंगाई देखिए, पेट्रोल डीजल रसोई गैस किस पर महंगाई नहीं है।
हम्म
एक तरफ बैंक डूब रहे हैं, आपने कहा हम पंद्रह लाख देंगे, आज कोई आदमी अगर दस लाख रुपया अपना बैंक में सेव किया है।
चलिए कुंवर जी, आपने एक साथ कई सवाल कर दीजिए, एक एक करके सवाल लेते हैं। राहुल जी, एक साथ उन्होंने सवालों की झड़ी आपके सामने लगाई है, लेकिन मेरा एक आपसे मूल प्रश्न यह है कि अगर आप पेगासस को एक बड़ा मुद्दा नहीं मानते, आपकी सपोर्ट से मुख्यमंत्री हैं नीतीश कुमार जी, तो इसका आप जवाब दीजिएगा, लेकिन रुक रहे हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए।
देखिए
तो ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। हम चर्चा कर रहे हैं राहुल गांधी के नाश्ते की पॉलिटिक्स को लेकर, और इससे पहले राहुल जी मैंने आपसे सवाल पूछा था कि नीतीश कुमार जो हैं आपकी सपोर्ट से ही वो सीएम हैं और वो ही पेगासस को बता रहे हैं कि इस पर जांच होनी चाहिए। आप में तो आपस में ही एकता नहीं है।
देखिए, अभिव्यक्ति की आजादी की जो बात करते हैं और लोकतंत्र की जो दुहाई देते हैं, उसमें हर प्रश्नों का उठना लाजमी है।
हम्म
मैं भी उठा सकता हूँ कोई भी प्रश्न, लेकिन सरकार ने इस चीज को स्पष्ट कर दिया है कि इस प्रकार की कहीं कोई दुविधा नहीं है।
हम्म हम्म
नीतीश जी जरूर भारतीय जनता पार्टी के सपोर्ट से मुख्यमंत्री बने हैं, लेकिन वो विकास जो हो रहा है उसको लेने के लिए है और अपनी व्यक्तिगत राय या व्यक्तिगत बोली बोलने के लिए गठबंधन नहीं है।
हम्म हम्म हम्म
उसमें वो किसी को भी कोई भी बातों को बोलने का अधिकार है, पहली बात। दूसरी बात, इन्होंने मेरे बड़े भाई ने एक बात कही कि काबिलियत की बात को लेकर देखी जाए तो कर्नाटका उत्तराखंड में ये क्या हो रहा है, तो मैं आपको बता देता हूं कि परिवर्तन संसार का नियम है। अगर आप में काबिलियत है तो आप उस चीज को हैंडल कीजिए, नहीं है तो थोपिए नहीं।
हम्म हम्म
जो राहुल गांधी जी पे थोपी जाती है बातों को कि जब बनेंगे जब बनेंगे तो राहुल गांधी ही डिसीजन लेंगे और वही बनेंगे प्रधानमंत्री, जो वो कहते आते हैं, मैं उसी बातों को कह रहा हूं। तो यहाँ काबिलियत की बात आती है कि अगर किसी को दूसरे को नेतृत्व करने की क्षमता अगर है तो उसे भी मौका देना चाहिए, वो भारतीय जनता पार्टी ही करती है।
हम्म
और दूसरी बात, जो ये Kisan Andolan और महंगाई और कोरोना की जो बात है, कोरोना से देश परेशान था, त्रस्त था, ये सब लोग जानते हैं।
हम्म
सरकार ने निमंत्रण दिया है कि आप मुझसे तीखी सवाल पूछिए, तो ये उस चीज से भटक रहे हैं।
हम्म
आपके उसी प्रश्न में ये महंगाई भी आएगा, उसी प्रश्न में आपका ये Kisan Andolan भी आएगा, जो आप इसका समर्थन नहीं कर रहे हैं।
हम्म आ रहा हूं कुंवर जी।
आप पेगासस पे जा रहे हैं, आप पेगासस पे जा रहे हैं। और जहां तक देश बेचने की बात आपने कही, तो मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि मनमोहन जी की शासनकाल में सबसे ज्यादा इस प्रकार के कार्य किए गए थे और उन, उन्होंने ही सबसे ज्यादा प्राइवेट कंपनियों को दिया था ताकि सुधार लाया जा सके हर प्रकार से।
हम्म
तो इनको मनमोहन जी का भी कार्यकाल देखना चाहिए और परिवारवाद की जो विचारधारा है वो काबिलियत नहीं है, लेकिन अगर संगठन के अंदर कोई व्यक्ति अगर मुख्यमंत्री पद का दावेदार है, अगर संगठन को लगता है कि नहीं किसी और को देने से वहां की स्थिति संभल सकती है, तो मौका देना चाहिए।
हम्म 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 हम्म
इसे काबिलियत कहते हैं। और यही पे फर्क है कागज में और काबिलियत में, जो पतंग की मैंने बात कही। जी
चलिए ठीक है कुंवर जी, आप कुछ ऐड करना चाह रहे थे, लेकिन उससे पहले एक मेरा सवाल है। एक सौ पाँच घंटे का ये सत्र चलना था, इसमें से सिर्फ अट्ठारह घंटे चल पाया। ढाई लाख रुपए पर मिनट का खर्चा आता है संसद का सत्र चलने में। क्या आपकी कोई जिम्मेदारी नहीं?
हम जिम्मेदारी कबूल करते हैं, हम विपक्ष में हैं। हम एक सवाल पूछना चाहते हैं आपके चैनल के माध्यम से, देश की जनता को भी बताना चाहते हैं।
हम्म
इन्होंने सव, इन्होंने जवाब दिया कि ऑक्सीजन से देश में एक भी व्यक्ति नहीं मारा गया।
हम्म
आप बताइए क्या ये सत्य है?
हम्म
इन्होंने कहा डॉक्टरों की संख्या तीन सौ है, क्या ये सत्य है? इन्होंने लोकसभा के सदन पर कहा था कि मजदूरों की संख्या का, मरने वाले मजदूरों की संख्या का आंकड़ा हमारे पास नहीं है।
हम्म
तो भैया आप सरकार चला रहे हो या समोसा बेच रहे हो? आपको जब सुप्रीम कोर्ट लात बात सुनाता है तब आप जगते हो।
हम्म हम्म ठीक है कुंवर जी, एक संशोधन करना चाहूंगा।
देश की सुप्रीम कोर्ट ने कहा मुआवजा देना चाहिए।
कुंवर जी एक संशोधन करना चाहूंगा, ऐसा नहीं कहा गया कि ऑक्सीजन की कमी से एक भी व्यक्ति नहीं मरा, बल्कि ये कहा गया था कि राज्यों की तरफ से ऐसा कोई डेटा आया नहीं।
नहीं, इन्होंने देखिए, जब संसद चलती है उस एक महीना पहले सवाल जवाब का समय होता है, आपने वो कोरम क्यों नहीं पूरा किया?
हम्म हम्म हम्म
आप जब काम नहीं करते हैं तब ये परिस्थितियां नौमत आती है।
हम्म
सुप्रीम कोर्ट ने मुआवजा देने के लिए कहा, आप आपने कहा हमारे पास पैसा नहीं है, तो सेंट्रल विस्टा परियोजना के लिए पैसा है, गरीब मजदूरों के लिए आपको पास पैसा नहीं है।
हम्म हम्म वो दूसरे विषय पे, आप दूसरे विषय पे जा रहे हैं। अभी आज की जो चर्चा है वो पेगासस को लेकर है।
नहीं, अब हम उसी पर आ रहे हैं, हम हम वहीं पर हैं।
अगर आप पेगासस को इतना ज्यादा महत्वपूर्ण दे रहे हैं, आप इतना वैल्यू दे रहे हैं, लेकिन इसके पीछे आरोप तो ये लगाया जा रहा है कि जिस तरीके से ममता बनर्जी ने पिछले टर्म्स के दौरान गोलबंदी की थी, एक पीएम फेस अपने आप को प्रोजेक्ट करने के लिए उन्होंने जो कवायद शुरू की थी, उसका नेक्स्ट स्टेप है ये। अब राहुल गांधी अपने आप को एज अ पीएम कैंडिडेट और जो विपक्ष के पूरे दल हैं उनके बीच वो स्वीकार्य हो सके, इसको लेकर वो पेगासस को एक मुद्दा बना रहे हैं। क्यों ना ये सवाल पूछा जाए आपसे?
देखिए प, हाँ पवन भाई, मैं एक बात आपके सामने आपके माध्यम से स्पष्ट करना चाहता हूं कि देश के अंदर कमिटमेंट का नेता एक ही है, वो राहुल गांधी।
हम्म
चाहे वो कोरोना का मुद्दा हो, उन्होंने चेताया था सरकार को, बैंक डूबने की स्थिति में अर्थव्यवस्था पर चेताया था, लेकिन भाजपा हमेशा कहती राहुल गांधी बच्चा है।
हम्म
मैं एक बात कहना चाहता हूं आपके माध्यम से, शेर का बच्चा कितना भी छोटा हो हाथी पर छलांग लगाता है।
हम्म हम्म
और जान लीजिए, ये गांधी परिवार है जिसने देश के लिए अपने खून का कतरा बहाया है।
हम्म
राहुल गांधी राहुल गोडसे नहीं है, राहुल गांधी राहुल सिंधिया नहीं है, राहुल गांधी राहुल गांधी है जिसने अपने ही वंशज, चाहे वो इंदिरा गांधी हो, उनके शरीर को छलनी कर दिया गया इस देश के लिए।
हम्म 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 ठीक है।
राजीव गांधी के चिथड़े चिथड़े इस देश के लिए कार्य कर रहे हैं।
हम्म
तो मैं कहना चाहता हूं, कांग्रेस पार्टी है, अपना एक आइडियोलॉजी है, लेकिन हम लोकतंत्र पर आस्था रखते हैं।
हम्म चलिए ठीक है, ठीक है, जवाब लेंगे इसके बाद BJP प्रवक्ता से, लेकिन वक्त हो रहा है एक छोटे से ब्रेक का।
इनकी
बने रहिए Anb News के साथ।
तो ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। हम चर्चा कर रहे हैं कि राहुल गांधी नाश्ते की पॉलिटिक्स के द्वारा सरकार पर दबाव बनाने की कोशिश कर रहे हैं, इसी को लेकर हम चर्चा कर रहे हैं। हमारे साथ दो खास मेहमान, राहुल BJP से और कुंवर सिंह जी कांग्रेस से बने हुए हैं। कुंवर सिंह जी, इससे पहले आपने कई सवालों की झड़ी लगाई, राहुल जी से जवाब लेते हैं। राहुल जी, इनके सवालों का आप जवाब दीजिएगा, लेकिन साथ ही पेगासस महत्वपूर्ण तो है क्योंकि जो लिस्ट जारी की गई है उसमें आपके भी दो मंत्रियों के नाम है, अश्विनी वैष्णव का नाम हो गया, आपके एक और मंत्री का नाम है, तो क्यों ये आपके लिए अहम नहीं है? इसके पीछे भी कुछ वजह बताएंगे आप?
देखिए पवन जी, सरकार ने जब किसी स्थिति को स्पष्ट कर दी तो मैं नहीं समझता हूं कि उसके ऊपर विचार कर कर देश।
हम्म नहीं, सरकार ने स्थिति अभी तक स्पष्ट इसलिए नहीं की है क्योंकि जो पेगासस बनाने वाली कंपनी है एन एस ओ, वो तो सिर्फ गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट डील करती है। जैसे आपने राफेल में की थी कि गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट डील, वो कंपनी किसी और कंपनी से डील करती नहीं है, वो तो सिर्फ सरकारों के साथ डील करती है। तो उंगलियां तो उठेंगी, जवाब तो देने पड़ेंगे। सरकार में आप हैं, सवाल भी देना आपका काम, सवालों के जवाब देना भी आपका काम है।
बिल्कुल बिल्कुल सही बात है। मैं आपको एक चीज के लिए और विश्वास दिला दूं कि आपने एक राफेल की भी बात की, राफेल पे भी बहुत सारे आरोप लगे, लेकिन अंततः क्या हुआ, राफेल आया और राफेल और पराक्रम बनकर बैठा और दुश्मनों के दांत को खट्टे भी किया।
हम्म हम्म हम्म
ये
हमारे लिए महत्वपूर्ण है कि हमारा देश किस प्रकार सुरक्षित रहे और देश को किस प्रकार से चलाना है।
हम्म हम्म
और विपक्ष जो विचारधारा है, तैयार हूं पवन जी।
ठीक है, पेगासस पर आते हैं अब। हाँ।
और जो जहां तक पेगासस की बात है तो हमारी सरकार ने इस चीज के लिए जांच के आदेश भी दिए और गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट जो डील हो रहा है ये एक अच्छी परंपरा भी है।
हम्म
और मैं मानता हूं कि अगर कहीं असंतुष्टि है तो थोड़ा समय का इंतजार करना चाहिए विपक्ष को, समय के साथ सारी बातें क्लियर हो जाएगी।
हम्म
ये राफेल को लेकर चुनाव में गए थे, क्या हुआ, जनता ने हमें और बहुमत से भेजा।
हम्म
तो मैं यही कह रहा हूँ कि थोड़ी सी थोड़ी सी मोह माया देश के जनता के प्रति दिखाई जाए।
हम्म
राहुल गांधी जी को पीएम बनना है, वो अपने प्रयास जारी रखें, लेकिन जो देश के संसद का जो पैसा लगा है तो उस पे उस पे विचार करते हुए देश की संसद को चलने भी दिया जाए और अपनी बातों को आप कहते भी रहिए।
हम्म
और सरकार ने एक सबसे अहम बात यह है, मेरे बड़े भाई जरा इस चीज को बता दें कि जब माननीय प्रधानमंत्री जी ने इस बात को बहुत स्पष्ट रूप में कहा है कि आप तीखी सवाल पूछिए, तो ये कोरोना पे, Kisan Andolan पे चर्चा नहीं करते हैं, ये पेगासस पे जा रहे हैं, जबकि Kisan Andolan इन्हीं के द्वारा फंडिंग किया हुआ गया है।
हम्म हम्म
मैं आपको पुनः स्मरण कराता हूँ।
हम्म
कि पेज नंबर नौ में कांग्रेस के मैनिफेस्टो के पेज नंबर नौ में सारी बातों का वर्णन किया गया है।
हम्म हम्म
और ये बैठकर जोश फरोश से बातें बोलना ये अच्छी बात है, राहुल गांधी जी को प्रोजेक्ट करना ये अच्छी बात है, लेकिन वास्तविकता से दूर जाना यही विपक्ष है, यही विपक्ष का जो रवैया है ये दुखद रवैया है।
आता हूँ कुंवर जी आपके पास। हम्म हम्म
मैं पुनः कहता हूं दो मिनट संसद में चलने दिया जाए और अपनी बातों को भी आप करते रहिए। जी
ठीक है, आप दो बार राहुल जी Kisan Andolan को लेकर कोट कर चुके हैं, किसान नेताओं से तो आपकी सरकार ने ही बात बंद की हुई है।
देखिए, Kisan Andolan में जो तार्किक बातें हैं और उसकी जो पवित्रता है वो समाप्त हो चुकी है।
हम्म हम्म
वहां पे लोगों को जला दिया जाता है, वहां पे मंत्र शक्ति के साथ छेड़छाड़ की जाती है, वहां पे अन्य खालिस्तानी समर्थक की भी तस्वीरें वायरल होती हैं।
हम्म हम्म हम्म
जब किसी पवित्रता का भंग हो जाता है तो वो पूजा पूजा नहीं होता है।
हम्म
ठीक उसी प्रकार से मैं Kisan Andolan को भी देखता हूँ।
हम्म
Kisan Andolan में जो तार्किक बातें हैं उसको सरकार मानने को तैयार है, और अगर कहीं भी किंतु परंतु होता तो अभी जो अगर मोदी सरकार के प्रति अगर द्वेष होता तो अभी जिस प्रकार से जिस प्रकार से जो फसलों का जो प्रोडक्शन हुआ है और जो खरीदारी हुई है, ये किसको अंकित करते हैं?
हम्म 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 हम्म
इससे मतलब साफ है कि कुछ लोग अपने अपनी वोट बैंक और Kisan Andolan के पीछे खड़े होकर अपनी राजनीतिक रोटियां सेकने का काम कर रहे हैं। ये बिल्कुल ही स्पष्ट है।
हम्म
और सरकार ने कहा भी है कि आप बातें करिए, अगर विपक्ष उनको रिप्रेजेंट करता है तो क्यों नहीं सदन में बात करता है?
हम्म
वो जाकर उनके साथ वहां बैठना पसंद करता है, लेकिन सदन में उनकी बातों को रखना पसंद नहीं करता है। ये विपक्ष का जो दो तरह का जो चरित्र है, कहीं ना कहीं वो सवालिया निशान के घेरे में आता है।
हम्म ठीक है, बोलिए कुंवर जी, क्या कहना चाहेंगे आप? वो तो साफ तौर पर कह रहे हैं कि वो तैयार हैं Kisan Andolan पर चर्चा करने के लिए, लेकिन आप पेगासस को प्राथमिकता बनाए हुए हैं।
नहीं, मैं राहुल जी को एक याद दिलाना चाहता हूं, शिरोमणि अकाली दल ने स्थगन प्रस्ताव लाया था किसान
स्पीकर ने उसको कार्यसूची में नहीं शामिल किया। किसान चर्चा चाहते हैं और मैं एक बात आपको दिला, याद दिलाना चाहता हूं, पिछले दो साल से किसानों के मुद्दे पर लोकसभा में चौसठ बार चर्चा की जा चुकी है, लेकिन BJP संसदों की संख्या आप देखिए, कोरम तक पूरा नहीं हो पा रहा है। तो कितने सीरियस हैं आप? आपने कहा किसानों के यहाँ जुर्म हो रहे हैं, अत्याचार हो रहे हैं। आपके एक सांसद जी ने तो विधायक को जूते तक मारे थे जिला योजना समिति की बैठक में। आपके सांसदों पर नहीं बल्कि अभी बयालीस मंत्रियों पर हत्या, डकैती, हत्या करने के प्रयास
करने के प्रयास जैसे मामले दर्ज हैं, उस पर आपने क्या सोचा है? क्या वो अत्याचार नहीं है जनता के ऊपर थोप नहीं रहे हैं?
हम्म
मैं एक बात स्पष्ट करना चाहता हूं, किसान देश की हड्डी, रीढ़ की हड्डी है।
हम्म
आपने किसानों के सामानों पर जो सत्तर साल में किसी सरकार ने नहीं किया, बारह प्रतिशत टैक्स आपने लगाया कृषि यंत्रों पर। हमारी सरकार ने हमेशा मुक्त रखा है। हमारी सरकार ने बहत्तर हजार करोड़ रुपया का कर्ज दो हजार बारह में माफ किया और आपने सिर्फ जुमला दिया।
हम्म
मोदी जी ने बनारस से कहा था पहली बार सरकार बनेगी, हम किसानों का कर्जा माफ करेंगे।
हम्म
और क्या कर्जा तो छोड़िए साहब, उनको यंत्र देना बंद कर दिया, किसान बिल ला दिया, जिस किसान बिल पर तो हमेशा चर्चा होती, और ये कह रहे हैं कि किसानों से मुद्दा भटक रहा है। तो बारह दौर की बात यदि आप किसान संगठनों से किए हैं तो क्यों किए हैं यदि वो किसान नहीं थे?
हम्म
हम महंगाई पर भी चर्चा चाहते हैं।
हम्म
जब आधे कीमत पर पेट्रोल डीजल मिल रहा था उस समय आप दो रुपया बढ़ता था तो महंगाई डायन थी।
हम्म
आज कौन सी सहेली बन गई? आज आपकी महंगाई से क्या मित्रता हो गई? जब इन देश के प्रधानमंत्री ने कहा था, मैं याद दिलाना चाहता हूं कि जब देश के रुपए की कीमत गिरती है तो देश के प्रधानमंत्री की साख गिरती है।
हम्म हम्म
आज इंटरनेशनल मार्केट में भारत की कीमत मोदी जी कहां ले गए हैं, ये राहुल जी ही बता दें। आज जब प्रति बैरल पेट्रोल डीजल की कीमत आप बढ़ा रहे प्रति लीटर एक सौ बारह रुपया हो गया है।
हम्म
पांच साल में, सात साल में बहत्तर रुपया से एक सौ बारह रुपया आपने कर दिया और देश में कर्ज बढ़ गया, लोगों के पैसे डूब रहे हैं।
हम्म हम्म
अंतरराष्ट्रीय सीमा पर पुलवामा हमला होते, एक बात याद दिलाना चाहता हूं आपको, बीस पांच दो हजार इक्कीस को जम्मू कश्मीर के सामान्य प्रशासन विभाग ने एक पत्र जारी किया है जिसमें लिखा है डी एस पी देवेंद्र सिंह की जांच नहीं की जा सकती क्योंकि उसमें जम्मू कश्मीर सरकार को आंतरिक सुरक्षा का खतरा है।
हम्म हम्म
आप एक बात बता दीजिए, देवेंद्र सिंह की जांच इसलिए नहीं हो सकती कि पुलवामा कांड की असलियत सामने आ जाएगी।
हम्म
आप कह रहे हैं कि देश की सुरक्षा, आप चले जाते हैं पाकिस्तान बिरयानी खाने, आप चले जाते हैं बांग्लादेश स्वतंत्रता आंदोलन में हिस्सा लेने, और यहाँ देश के सैनिक।
हम्म हम्म चलिए, ये राजनीतिक आरोप प्रत्यारोप तो कुंवर सिंह जी चलते रहेंगे। आप पाकिस्तान की बात करेंगे तो वो फिर चीन की बात करेंगे कि राहुल गांधी कैसे उस समय चीन के साथ पार्टी टू पार्टी एक कॉन्ट्रैक्ट कर रहे थे, वो अलग विषय की बात है। लेकिन आज बात जो आप बार बार उठा रहे हैं पेगासस को लेकर, जासूसी मुद्दे को लेकर, इससे पहले जब आपके राजस्थान में सरकार पर संकट खड़ा हुआ था तो आपने भी इनके जो उस समय मंत्री थे शेखावत जी, उनका भी टेप कराया था।
हमने विदेश से किसी कंपनी को हायर नहीं किया, और जब इन्होंने कहा हम जांच कराए हैं और जांच कराएंगे,
हम्म तो मतलब विदेश से अगर टेप हो जाए तो वो गलत है और हमारी आंतरिक एजेंसियां उसको टेप कर लें, राज्य सरकार के अंतर्गत आने वाली एजेंसियां टेप कर लें तो वो वैलिड है।
नहीं, सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस का, यदि ये आंतरिक सुरक्षा का मामला नहीं है, सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस का जो यौन उत्पीड़न का आरोप लगाती है लड़की, आप उसका फोन टेप करते हैं, निर्वाचन आयोग के कमिश्नर का करते हैं, आप सी बी आई डायरेक्टर का करते हैं, विपक्षी नेताओं का करते हैं, जबकि अपने दो मंत्रियों को, मैं तो ये कहना चाहता हूं मोदी जी से जो जिसको खतरा है उसको किसी तरह तोड़ना है, उसको किसी तरह जेल भेजना है, उसको देशद्रोह का, जब सुप्रीम कोर्ट ने एक बात कही कि अब देशद्रोह जैसे मुकदमे नहीं लगने चाहिए, तीन सौ उनचास मामले उत्तर प्रदेश की सर, योगी सरकार ने लगाए हैं और उसमें दो सौ मामले असहमति के हैं कि सरकार से असहमत हो, जिसमें से एक सौ अड़तीस मामले नरेंद्र मोदी जी की से असहमत थे इसलिए आपने लगा दिए।
हम्म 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 ठीक है, राहुल जी आ रहा हूं आपके पास। हम्म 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 ठीक है। हम्म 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 चलिए ठीक है, जवाब लेते हैं।
एक सौ बीस मामले इलाहाबाद हाई कोर्ट ने खारिज कर दिया।
राहुल जी, एक सवालों की एक और फेहरिस्त कांग्रेस के द्वारा उठाई गई है और वो अब यूपी को भी ला रहे हैं।
तो हमको ये बात पता।
वो कह रहे हैं कि साफ तौर पर निगाहें उनकी यूपी में भी हैं। साफ कह रहे हैं कि वो राजद्रोह के, जिसको देशद्रोह बता रहे हैं, वो मुकदमे ऐसे योगी सरकार के द्वारा बहुत बड़ी संख्या में लगाए गए हैं।
पवन जी, मैं अपनी सारी प्रश्नों का उत्तर देने से पहले मैं एक आ, कुछ बोलना चाहूंगा।
हम्म जी।
सबसे अहम बात यह है, हाथों में गीता रखेंगे, सीने में कुरान रखेंगे, मेल बढ़ाए जो आपस में वही धर्म ईमान रखेंगे। काशी और काबा भी होगा दोस्तों, पहले हिंदुस्तान रखेंगे।
हम्म हम्म
और वो जो हिंदुस्तान जो है वो हमारे यहाँ बसता है। और जितना इन्होंने बातें की कही, जो चाहे वो जम्मू कश्मीर के डी एस पी को लेकर कही हो या जो भी हो, लेकिन इन्हें कभी भी ये पराक्रम नहीं लगता कि हमारी देश की सेना ने चाइना जैसे भी महाशक्तिशाली देश जो है, जिसके सामने अभी हम बहुत पीछे भी हैं, उसको टक्कर दिया गलवान में, उसकी वो सबूत मानते हैं। उरी स्ट्राइक, सर्जिकल स्ट्राइक की भी सबूत मानते हैं। यहाँ पे यहाँ पे कांग्रेस हमेशा एक्सपोज हुआ है। और जब जब लाल किला जब लाल किला में जब झंडे को उतार कर कुछ और कर दिया गया था, वहां खुद पंजाब की सरकार, जहां पंजाब में कांग्रेस की सरकार है, वो कानून में केस लड़ने के लिए पैसे दे रही है, ये अराजकता का माहौल खड़ा कर रही है। कम से कम यूपी के अंदर योगी जी तो उन देशद्रोहियों को सही तो करके रखा है। आपने देखा होगा आज पूरे देश की जो रेटिंग है उसमें उत्तर प्रदेश कहां से कहां पहुंच गया है। लोग बड़ाई करते हैं जो गुंडों
कभी हुआ करता था। इसलिए मैं कहता हूं, अगर सेनापति मजबूत होगा तो वो लड़ाई को फतेह करने के लिए अपेक्षित होगा और उसे पता है कि मुझे किस प्रकार से अपने देश की सरहदों को और अपने राज्य के सरहदों को संभालना है।
हम्म हम्म
ये मुझे कांग्रेस से सीखने की जरूरत नहीं है। विपक्ष का काम जरूर है सवाल उठाना, उठाना चाहिए, लेकिन मैं पुनः अपने उस प्रश्न पे हूं कि जो तीखी आलोचना होनी चाहिए सरकार की, वहां कहां कांग्रेस है?
हम्म
कांग्रेस नाश्ते पर बैठी है, पेगासस को लेकर चर्चा है और पीएम कैंडिडेट की चर्चा हो रही है।
हम्म हम्म
लेकिन जब माननीय प्रधानमंत्री जी ने कहा इस बात को कि आप आइए सदन में बैठिए और हमसे चर्चा कीजिए, सरकार की कमियां हैं तो उसको उजागर कीजिए, इसका कार्य विपक्ष का होता है और विपक्ष को बखूबी इस कार्य को करना चाहिए। लेकिन अफसोस की बात यह है कि हमारा विपक्ष पीएम के चक्कर में पड़ा है, मोदी को रोकने के चक्कर में पड़ा है।
हम्म हम्म
अगर आपको कुछ तकलीफ है तो उस आम आदमी में मैं भी आता हूं, आप सवाल तो कीजिए, सरकार कितनी तैयार है उसकी जवाब देने के लिए, ये सरकार से अपेक्षित होनी चाहिए।
हम्म
मैं इसका सम्मान करता हूं।
हम्म हम्म राहुल गांधी जिन मुद्दों पर बात करना चाह रहे हैं, पेगासस के साथ साथ Kisan Andolan भी है, कृषि कानून भी आपके हैं। कृषि कानून में ऐसी क्या दिक्कत आ रही है आपको? अगर आप बता रहे हैं, आपने इससे पहले अपने जवाब में कई विवादित चीजें बताई कि Kisan Andolan में ये हो गया वो हो गया, लेकिन एम एस पी की मांग, एक मिनिमम सपोर्ट प्राइस, क्या देश का अन्नदाता अपने उपजाए हुए अन्न की एक मिनिमम वैल्यू भी नहीं जो है वो उसकी डिमांड कर सकता? उसमें क्या दिक्कत है?
नहीं, देखिए पवन जी, एम एस पी की जहां तक बात है और एम एस पी का जो रेट का निर्धारण किया जाता है वो किया जाता है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे, और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे किसी भी चीज का जब निर्धारण होता है तो उस समय सरकार अगर महंगे में किसी चीज को खरीदती
हम्म
महंगे में किसी चीज को खरीदती है और सस्ते में वहां बेचना पड़ता है, इसलिए एम एस पी की लिखित गारंटी सरकार नहीं देती है।
हम्म
और जो हमारे साथ जो पैनलिस्ट बैठे हैं उनको भी इन सारी बातों का पता होता है, उनको पता होता है कि सच्चाई क्या है।
कुंवर जी आऊंगा आपके पास।
लेकिन अब लेकिन अब मैं आता हूं कि माननीय प्रधानमंत्री जी ने भी इस बात को पहले कहा था, उस समय किसानों की स्थिति और अब की किसानों की स्थिति में बहुत अंतर है।
हम्म हम्म
यही पे मार्क करने वाली बात है कि एम एस पी पे जो उस वक्त खरीदारी होती थी और अब जो खरीदारी होती है और रिकॉर्ड तोड़ बहुमत की जो खरीदारी हो रही है, यहाँ पर एम एस पी का पता चलता है कि क्या आवश्यक।
हम्म तो राहुल जी, सिर्फ किसान सम्मान निधि दे देने से जो आप बता रहे थे कि आय दोगुनी हो जाएगी, वो दोगुनी हो गई।
देखिए, किसान सम्मान निधि हम बस किसान को एक सम्मान के रूप में देते हैं, उससे आय दुगुनी नहीं होती है।
हम्म हम्म तो सम्मान उसका आप अपने पास रख लीजिए, आप उसको एम एस पी का कानून दे दीजिए।
लेकिन एम एस पी की जहां तक बात आप कहेंगे,
आप चलिए, बहुत बातें आपने बताई कि ये सब विवादित है, उन सबको हटा दीजिए।
मैं मैं
और एक जैसे आपने इससे पहले जो एक बिजली को लेकर एक बीच में नोटिफिकेशन जारी कर दिया था, एम एस पी को लेकर भी कर दीजिए। कम से कम पब्लिक को तो पता चलेगा कि हाँ सरकार किसानों के साथ है और विपक्ष जो है ये सिर्फ राजनीतिक रोटियां सेक रहा है।
देखिए, मैं खुद किसान परिवार से आता हूं और मैं खुद का भी ऑर्गेनिक फार्मिंग करता हूं, और मुझे ये मैं आपको इसलिए भरोसे के साथ कहता हूं कि जब नोटिफिकेशन जब जारी होता है किसी भी चीजों को, और जो सरकार कहती है कि मैं खरीदूंगी, तो भारतीय खाद्य निगम जो संस्था है जो भारत सरकार के अधीन आती है, अगर उसके डाटा को उठाकर देखिए, मैं
हम्म हम्म ठीक है, आपका उत्तर बाकी का आपका लेंगे ब्रेक के बाद। एक छोटे से ब्रेक के लिए रुक रहे हैं, बने रहिए एनबी के साथ। तो ब्रेक के बाद फिर एक बार आपका स्वागत है। हम लगातार आज बहस कर रहे हैं कि राहुल गांधी ने नाश्ते पर विपक्षी सांसदों को बुलाया है और एक बार फिर से मोदी सरकार पर हमलावर होने की वहां पर रणनीति बनाई जा रही है। हमारे साथ दो खास मेहमान, कुंवर सिंह कांग्रेस से और राहुल आनंद BJP से जुड़े हुए हैं। राहुल जी, अपना जवाब पूरा कीजिए।
और जहां तक कृषि कानून की बात है,
और मैं आपको दो मिनट के अंदर मैं उसके सारांश को बता देता हूं, फिर आप पूछिएगा कि इसमें काला क्या है।
हम्म
जो कांग्रेस के जो बड़े भाई आप बैठे हैं पैनल में, कहीं भी अनाज बेचने की आजादी, कहीं भी अनाज बेचने की आजादी पहले ही आजादी नहीं थी।
हम्म
तीन दिनों के अंदर भुगतान करने की आजादी, लाइसेंस की जरूरत नहीं, पैन और आधार से आप शुरू कर सकते हैं।
अब तक मालिकाना हक किसान का होगा, एम एस पी लागू रहेगी, भंडारण की सुविधा, इंफ्रा का निर्माण होगा, बिचौलियों को नुकसान होगा। और जो पंजाब में आप डाटा उठा के देखेंगे, खास खास करके मैं पंजाब की बात करता हूं, जो पूरी खरीदारी का जितना लक्ष्य था उससे करीब पचहत्तर प्रतिशत का लक्ष्य सिर्फ और सिर्फ पंजाब से खरीदा गया है। और अफसोस की बात यह है कि पंजाब में ही इसका विरोध हो रहा है। मैं आ, मैं ये भी बता दूंगा कि कितने किसान इससे लाभान्वित हुए हैं, लेकिन आज तक किसी ने काला नहीं बताया। सबने कहा है लेकिन किसी ने इसका उत्तर, तार्किक उत्तर नहीं दिया है। जो Kisan Andolan करने वाले राकेश टिकैत भी बैठे हैं, उन्होंने भी स्वयं तेईस सौ क्विंटल, मैं रिपीट कर रहा हूं, तेईस सौ क्विंटल गन्ना वहां के चीनी मिल को दिया है। इसके प्रमाण गूगल पे भी उपलब्ध है। तो आप बताइए कि आंदोलन अगर कोई चलता है, आप उस चीज के लिए आंदोलन करिए जिसकी आवश्यकता है, लेकिन जिसकी आवश्यकता नहीं है, सरकारें अपना काम कर रही हैं, किसानें अपना अनाज बेच भी रहे हैं और खास करके पहले से दुगुना बेच रहे हैं और एम एस पी बढ़ाई भी गई है। और मैं आपके एक प्रश्न का उत्तर देता हूं कि हम कभी भी अपने किसान को सब्सिडी से कम अपने उनके कर्मों पे ज्यादा खड़ा करना चाहते हैं, क्योंकि क्या है कि हमारा किसान अगर सशक्त होगा तो वो हमारे देश के लोगों का अन्न भरेगा। और ये एक खूबसूरती है, हमारे देश की खूबसूरती है कि जब एम एस पी लागू की गई थी और तब के और आज के में बहुत फर्क आ चुका है। तो कहीं ना कहीं ये जो छह साल का जो पीरियड हुआ है उसमें लोगों में जागरूकता भी आई है और अन्न का भंडारण की क्षमता भी बढ़ी है और खरीदारी भी बढ़ी है सरकार की।
हम्म ठीक है,
जी।
चलिए ठीक। एक बड़ी लंबी चौड़ी फहरिस्त आपके सामने, लेकिन आपसे भी क्यों ना पूछा जाए कि जो शेखावत वाला मामला था राज्य सरकार जिससे आप बचते हुए दिखाई दे रहे हैं राजस्थान में, उसमें और इसमें अंतर क्या है?
हम आपसे आग्रह करना चाहते हैं और ये आपके माध्यम से देश देखे, मैं भी ये चाहता हूं। हमने अपने लोगों में यदि जा, जासूसी कराई, फोन टैपिंग कराई, तो यदि इन्होंने जांच की मांग की हो, हम ना करा रहे हो।
हम्म
दुनिया ने देखा है, ये जांच से कतरा रहे हैं, इनके सहयोगी दल चाह रहे हैं तब नहीं तो
हम्म लेकिन मामला तो अब सुप्रीम कोर्ट में चला गया ना कुंवर सिंह जी, मामला तो अब सुप्रीम कोर्ट में याचिका जो है वो स्वीकार कर ली गई है। सुप्रीम कोर्ट एक तरफ अपना काम करेगा, जो एक गाढ़ी कमाई का पैसा जनता का लग रहा है संसद में, वो सत्र चलने दें, जनहित के मुद्दे पर भी बात हो जाने दें।
नहीं,
क्या सिर्फ देश के दस बड़े लोग वो देश की बाकी की एक सौ पैंतीस करोड़ के करीब जनता हो गई है उस पर भारी पड़ेंगे?
हाँ नहीं, मैं, मैं आपसे निवेदन कर लूं, सुप्रीम कोर्ट को देश चलाने के लिए नहीं कहा गया।
हम्म हम्म
सुप्रीम कोर्ट न्याय की रक्षा करेगी, संविधान की रक्षा करेगी, गरीब के मूल्यों की रक्षा करेगी, लेकिन गरीब के लिए नियम कानून नीति नियत तो सरकार बनाएगी।
हम्म हम्म
आपसे एक बात स्पष्ट कर दूं, सुप्रीम कोर्ट में सरकार नहीं गई है, वो पीड़ित पांच सौ लोग गए हैं जिनकी खिलाफ जासूसी की गई है।
हम्म हम्म हम्म
और साथी कह रहे थे कि हम हमें कहते हैं यदि आप दूध के धुले हैं तो जांच करा दीजिए, जो भी होगा।
हम्म
यदि नहीं कराई होगी तो विपक्ष बेनकाब हो जाएगा, विपक्ष दुनिया के सामने हो जाएगा कि इन्होंने गलत किया था।
हम्म
क्यों आप नहीं छाती ठोककर छप्पन इंच के सीने से कह देते कि हम जांच कराएंगे।
हम्म
एक बात यह हो गई। दूसरी बात, साथी राहुल जी ने कहा एम एस पी पर, एम एस पी थी है रहेगी, बूझो तो जाने। आप लिख कर नहीं दोगे, कानून नहीं दोगे। बिहार में दो हज़ार छह से एम एस पी पर धान नहीं खरीदी हो रही है, वहां ए पी एम सी पर मंडी खत्म हो गई है।
हम्म
साथी राहुल भी बिहार से हैं, हम इन्हीं से पूछना चाहते हैं कि आप बता दीजिए तेईस फसलों का एम एस पी दिया जाता है तो चार या पांच की ही खरीदी क्यों होती है?
हम्म हम्म हम्म
दूसरी बात, इन्होंने कहा कि हम गन्ना के इन किसानों की चर्चा हुई थी, पिछले पांच वर्षों से गन्ना के किसानों के गन्ना का रेट नहीं बढ़ा है, जबकि बिजली का रेट देख लीजिए, डीजल पेट्रोल का रेट रेट देख लीजिए, और यहां तक कि सरकार,
हम्म कुमार जी, आप बार बार डीजल पेट्रोल पे बहुत फोकस कर रहे हैं, क्या डीजल पेट्रोल में राज्यों का वैट नहीं होता? अगर इतना ही आपको फिक्र है तो आप अपनी किसी, आपके कई प्रदेशों में सरकारें हैं, उनसे कह दीजिए थोड़ा एक वैट कम करके एक मॉडल पेश कर दें कि देखिए केंद्र सरकार की बिना मदद के राज्य सरकार भी कीमतें कम कर सकती है।
देखिए हम हम स्पष्ट करना चाहते हैं, महामारी लगी हुई है और महामारी में देश की सरकार को नब्बे प्रतिशत कानूनों का अधिकार होता है।
हम्म हम्म
हम चाहते हैं, यदि आप कह, आप कहते हो ना, हमने तो कभी नहीं कहा कि एम एस पी थी रहेगी, हम तो देश के किसानों का कर्जा हमने माफ किया।
हम्म हम्म
हमारे हम कहते हैं कि देश के किसानों को बचाइए। आप कहते हैं हम कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग लाए, कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग में जमीन तो रहेगी किसान की, लेकिन कर्जा लेगा बनिया या व्यापारी।
हम्म हम्म
हम एस डी एम कोर्ट जाएंगे, वो हाई कोर्ट जाएगा, वो हमारी जमीन पर भंडार गृह बनाएगा या कुछ ऐसी चीज बना लेगा, उसको हम हटा नहीं सकते हैं।
हम्म
ये ले मंडी का एक देश एक संविधान एक विधान पर मंडी दो, ये कहाँ का कानून है?
हम्म हम्म
आप देश की सरकार चला रहे हैं साहब, और देश के अंदर किसानों के लिए दो तरफा कानून।
हम्म तो कुंवर जी, आपसे ये क्यों ना पूछा जाए, अभी प्रियंका गांधी का लखनऊ दौरा हुआ था, करीब दो दिन वो वहां पर रही थी, वहां पर भी उन्होंने किसान संगठन के नेताओं से मुलाकात की थी, तो ये क्यों ना पूछा जाए कि आप किसानों के कंधे पर रखकर आप जो करीब बत्तीस साल का सूखा आपका उत्तर प्रदेश में हो गया है उसको एक बार फिर से हरा भरा करना चाह रहे हैं।
मैं आपसे आग्रह कर लूं, विपक्ष का काम है देश की जनता को न्याय दिलाना, चाहे वो माननीय प्रियंका गांधी जी हो या राहुल गांधी जी।
हम्म
एक सवाल नहीं, आपको सिर्फ याद दिलाना चाहता हूं, अन्ना हजारे जी ने आंदोलन किया था, वो कौन सा दल उसके पीछे था आप भी जानते हैं। क्या लोकपाल पर जिम्मेदारी नहीं बनती प्रधानमंत्री जी की?
हम्म
काले धन पर इन्होंने बड़ा बड़ा भाषण दिया था, उसी काले धन के लिए इन्होंने सर दो हज़ार चौदह से आज तक केवल एक बार मीटिंग हुई।
हम्म
महंगाई को लेकर, Kisan Andolan को लेकर, पेगासस पर, बेरोजगारी पर, किस मुद्दे पर माननीय प्रधानमंत्री जी सफल हुए? एक मुद्दे पर सफल हुए हैं कि किसान को एम एस पी नहीं देंगे, लेकिन पूंजीपतियों के सेलो बन गए हैं, भंडार गृह बन गए हैं, उनको किराया पर देने का रेट तय हो गया है। तो एक बात बताइए, बी एस एन एल और एम टी एन एल का हाल आपने देख लिया, कल एक बीमा कंपनी भी बिकने की तैयार कगार पर है।
हम्म
मैं एक सवाल पूछना चाहता हूं आपके माध्यम से राहुल जी से कि ऐसा कौन सा वारिस है जो अपने पुरखों की संपत्ति को हंसते हंसते हुए बेच रहा है और कहता भी है आइए खरीदिए, हम तो बिकने को तैयार।
हम्म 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 कुमार जी, इससे पहले राहुल जी ने भी एक इसमें टिप्पणी की थी और मैं उसमें ऐड कर दूं, जिसकी आप बात कर रहे हैं इस प्राइवेटाइजेशन की, इसकी शुरुआत तो आ, उस समय आपकी जो सरकार थी उसकी तरफ से की गई थी। उन्नीस सौ इक्यानवे में एल पी जी मॉडल लाया गया था, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन कह के, तो नींव तो वहीं पड़ गई थी। अब उसको आगे बढ़ाया जा रहा है तो आप इसको बोल रहे हैं कि ये बेच दिया, वो बेच दिया।
न, नी नींव पड़ गई थी। देखिए पवन जी, हमने कभी भी, हम ये चाहते हैं पार्टनरशिप हो, ये नहीं कि सरदार वल्लभ भाई पटेल हवाई अड्डा अडानी हवाई अड्डे के नाम से जाना जाए।
हम्म हम्म हम्म
हमने ये कभी नहीं कहा। हमने ये कभी नहीं कहा कि छत्रपति शिवाजी टर्मिनल्स अडानी टर्मिनल्स के नाम से हो जाए।
हम्म हम्म
हमने ये कभी नहीं कहा कि किसानों के भंडार गृह अडानी और अंबानी के हो जाए। और एक चीज याद रखिए, मैं कल भी कह रहा था कि देश के अंदर जब कांग्रेस की सरकार थी तो टेलीफोन या मोबाइलों पर इनकमिंग फ्री थी।
हम्म ठीक है,
जब से मोदी सरकार और जियो का फोन आया है अट्ठाईस।
ठीक है, जवाब लेते हैं राहुल जी, दस सेकेंड में फाइनल कमेंट आपका, ये जो तमाम आरोप लगाए गए आप पर।
सबसे पहले बात यह है कि जो ये आरोप हम पे लगाए हैं वो आरोप में कोई दम नहीं, और इन्होंने प्रधानमंत्री जी को बखूबी घेरने का प्रयास किया हर ओर से कि ये फेल हो गए।
हम्म
लेकिन उनको मैं बता दूं कि हमारी विदेशी जो नीति है उसमें हम सफल हुए, उसके तहत उसके तहत हमें विदेशी लोगों से सहायता भी मिली और ये ये सिर्फ विदेश मंत्रालय से ही संपन्न हो पाया।
हम्म हम्म
दूसरी बात, चाइना को हमने आंख दिखाई और उनको खदेड़ा भी, और उनको हमने अपनी औकात भी दिखाई।
हम्म
ये हमारी इच्छा शक्ति पर निर्भर करती है। और जो हमारे जो हमारे सैनिक हैं, उनके जो पराक्रम है, उनको बजरंगबली की तरह बस उनको हमने उनकी शक्ति का स्मरण कराया है और उन्होंने एक नया इतिहास रख दिया जिसपे विश्व में भी चर्चा है।
हम्म
दूसरी बात, Kisan Andolan को लेकर, तो Kisan Andolan में अगर कहीं कोई खामी होती तो निश्चय ही हमारे देश के अंदर का उत्पादन।
चलिए, माफी चाहेंगे राहुल और कुंवर जी, वक्त की बेहद कमी है। बहुत शुक्रिया आप दोनों मेहमानों का Anb News से जुड़ने के लिए। तो लगातार राहुल गांधी की तरफ से नाश्ते की पॉलिटिक्स की जा रही है और ये नाश्ते की पॉलिटिक्स कितनी कुछ कामयाब होगी ये आने वाला वक्त जरूर बताएगा। इस तो इस कार्यक्रम में फिलहाल के लिए इतना ही। देश और दुनिया की तमाम अहम खबरों के लिए बने रहिए Anb News के साथ। नमस्कार।